अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बनाने जा रही हूँ चिकन के कबाब। इसके लिए मैंने पानी ले लिया है और चिकन उसमें डाल दिया है और चिकन को हम बॉईल कर लेंगे। इसमें हम डाल देंगे एक इलायची और थोड़ा सा ये, और हम इसको अच्छे से बॉईल कर लेंगे।
चिकन हमारा बॉईल हो गया है और हमें 2 आलू बॉईल कर लेने हैं। तो हमने ये 2 आलू ले लिए हैं, इसको बॉईल करने के लिए रख दिया है। तो आलू हमारा बॉईल हो गया है और इसको हम कद्दूकस से क्रश कर लेंगे। ऐसे ऐसे कद्दूकस कर लिया है हमने। तो ये एक ही आलू हमने कद्दूकस किया हुआ है। और ये रहा हमारा चिकन। इसको हमने पहले हाथों से ऐसे तोड़ लिया था, फिर हल्का सा बिल्कुल मिक्सी के जार में हल्का सा चला दिया तो वो आराम से छोटा हो गया है अच्छे से। अब हमने इसमें डाल दिया है ये आलू जो हमने अभी रखा है, हम इस आलू को इसमें मिला देंगे, उबले हुए आलू को। और साथ ही में हम इसमें कुछ मसाले मिला देंगे। तो हम इसमें मिला देंगे 1 टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट है ये, और 1 टीस्पून चिली फ्लेक्स, 1 टीस्पून ज़ीरा और गोल मिर्च का पाउडर है, भुना ज़ीरा है ये, 1 टीस्पून खुश्क धनिया पाउडर, 1 टीस्पून मिक्स मसाला और हाफ टी स्पून से कम हल्दी पाउडर। और हम इन सारी चीज़ों को साथ ही में हम इसमें एक छोटा प्याज चॉप करके हमने रखा है वो हम ऐड कर देंगे। 5 से 6 हरी मिर्च हमने काट के रखी है वो हम इसमें शामिल कर देंगे। और हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। इसमें हमको पानी नहीं डालना है, बस हम इसको ऐसे ड्राई ही मिक्स कर लेंगे। अगर आप चाहें तो हल्का सा पानी मिला सकते हैं, ज़्यादा नहीं। और हम इसमें 1 टीस्पून नमक शामिल कर देंगे। हम इसको भी अच्छे से मिला लेंगे। तो अब ये हमारा रेडी हो गया है। हमने हाथों को वॉश कर लिया है और इसमें ऑयल लगा लिया है। अब हम इसको हम ऐसे गोल बना के फिर दाब देंगे तो फिर वो टिक्की बन जाएगी। तो ऐसे हमारा कबाब अच्छे से, आप देख रहे हैं कितना बढ़िया शेप आ गया है। तो इसी तरह सारे कबाब को हम रेडी कर लेंगे।
अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आप अपने किसी दोस्तों में हमारी रेसिपी शेयर कर सकते हैं, उससे और भी लोगों को हमारा वीडियो मिलेगा। और देखिए हमारी कबाब बनकर रेडी हो गए हैं। अब हमने 2 ब्रेड्स का क्रम्स बना लिया है और हम इस क्रम्स में इन कबाब को फ्राई करेंगे, जब तब यूज़ करेंगे इस क्रम्स को।
एक एग तोड़ लेंगे, इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक अंडा जो है वो इनफ है। अगर आपके पास ज़्यादा कबाब हैं तो फिर आपको 2 अंडे लेने पड़ेंगे। इसको बस सिर्फ इसमें डीप ही करना है, इसका कुछ बहुत ज़्यादा काम नहीं है। ये हमने इसको मिक्स कर दिया। अब बस हमें इन्हें फ्राई करना है। तो जब हम इसको खाने के लिए लोग बैठेंगे तब फ्राई करेंगे ताकि गरम-गरम अच्छा लगे। आप चाहें तो इसको स्टोर करके रख सकते हैं, बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं, बाकी स्नैक्स में भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। आप इसे किसी कंटेनर में बंद करके और फ्रिज में एक हफ्ते तक स्टोर कर सकते हैं।
तो चलिए हम कबाब को फ्राई करना स्टार्ट करते हैं। गैस की फ्लेम को हमने ऑन कर दिया है और पैन हमारा गर्म हो गया है। तो हम इसमें डाल देंगे ऑयल और ये चीज़ें हमने एक साथ रख ली है। ये ब्रेड का क्रम्स जो बनाया वो है, एक एग और ये। अब हम इसको इसमें पहले डीप करेंगे। पहले हम इसमें बहुत ही हल्के हाथों से करना है ताकि ये कबाब जो हैं वो टूटे ना। तो हमने इसको अच्छे से डीप कर लिया है। अब हम इसको ऐसे पलट लेंगे उठा के और इसमें रख लेंगे। अब दूसरे हाथ से, अगर आपका हाथ गीला नहीं होना चाहिए, आप उसको फिर हाथों की मदद से इस ब्रेड क्रम्स को अच्छे से इसमें डीप कर दें, पूरा अच्छे से लगा दें। इसी तरह हमको सारे कबाब को डीप कर लेना है अच्छे से। आप देख रहे हैं कितना बढ़िया सा हो गया है इस पे कवर। और अब हम इसको रख देते हैं साइड में। इसी तरह हम सारे कबाब को इसमें डीप कर लेंगे।
तो अब हमने सारे ये अच्छे से बना लिए हैं और अब हम फ्राई करना स्टार्ट करते हैं। तो पैन में हमारा ऑयल गरम हो गया है और हम इसमें कबाब डाल देते हैं।
तो हमने बस इतने ही कबाब फ्राई करने हैं। तो हमने ये कबाब इसमें डाल दिए हैं और हम इसको लो फ्लेम पे ही बनाएंगे, क्योंकि हाई फ्लेम होगा तो फिर जल जाएंगे कबाब। तो इसलिए लो फ्लेम पे ही बनाना है ताकि ये क्रिस्पी बने। और हम इसको ऐसे पलट देंगे। अगर आपके पास आप जैसे भी पलटना चाहें वैसे पलट सकते हैं। हमने तो नाइफ़ से ही पलट दिया है। और फिर आप देख रहे हैं कितना बढ़िया सा कलर आ गया है, क्योंकि ये हमारी ब्राउन ब्रेड थी तो डार्क थोड़ा कलर आया है। अगर आप वाइट वाली ब्रेड यूज़ करेंगे तो उसका कलर और भी अच्छा आएगा, क्योंकि हमारे पास अभी फ़िलहाल ब्राउन ब्रेड थी तो हमने उसी का बना लिया। तो आप देख रहे हैं कितना बढ़िया हमारे कबाब रेडी हो गए हैं। अब हम इनको बाहर निकाल देते हैं, ये अच्छे से पक गए हैं। अब हमने कुछ कबाब बिना ब्रेड वाले और एग नहीं लगाना था मुझे, तो फिर हमने वो कुछ कबाब ऐसे ही फ्राई किए हैं। बाकी के जो बचे थे तो वो सारे हम इसमें डाल देंगे और इनको भी हम लो फ्लेम पे फ्राई करेंगे। तो आप देख रहे हैं कितने अच्छे से ये फ्राई हो गए हैं एक साइड के। अब हम इसी तरह दूसरे साइड का भी अच्छे से पका लेंगे, दूसरा साइड भी। तो हमारे कबाब बनकर रेडी हो गए हैं। हम आपको दोनों तरह के कबाब दिखाते हैं। ये देखिए कितना अच्छे से हमारे कबाब पक के रेडी हो गए हैं। आपको हमारे बनाए हुए कबाब कैसे लगे आप हमें कमेंट करके बताइएगा। आप ऐसे ट्राई करिएगा। ये रही दूसरे पहले वाले जो हमने बनाए थे क्रम्स वाले। तो आप लोगों को हमारी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा हमारे चैनल को। और इसी तरह हमारे चैनल को सपोर्ट करते रहिए, प्यार करते रहिए। इंशाल्लाह हम आप लोगों के लिए दूसरी रेसिपी जल्दी लेकर आएंगे। आज के लिए अल्लाह हाफिज़।